हलो दोस्तो मेरा नाम है अमरीकपार सिंग और आपका स्वागता है मेरे जूटूब चैनल बूसा तूडी मार्केटिंग में मैंने जैसे पिछली वीडियो में आपको बताया कि हम आगे एक पार्ट टू बनाएंगे जिसमें आपको इस बिजनस के बारे में थोड़ा बहुत जितना का हमें पता है देखिए दोस्तों अब नहीं तूडी आने को है दस दिन में नहीं तूडी आजाएगी प्रानी तूडी का स्टॉक हमारे पास रहा ही नहीं है खतम हो चुका है जे थोड़ा बहुत था जो निकल गया अब इसको इस बिजनस के बारे में जानने के लि है दिखाना जैसे बड़ी प्रेस लगी हुई है वो स्क्राइब मशीने है कि स्क्राइब मशीने उन स्क्राइब मशीनों से मतलब बड़ी गांट बां सकते हैं दो क्वांटर देट कौंटर उसके बारे में भी आपको अगली वीडियो में जानकरी देंगे लेकिन आज मैं जिसके बारे में जानकरी देने हो वो 50 kg वाली मशीन है यह 50 kg की गांट बांती है और गट्टे में पैक कर देती है दोनों तरफ से गट्टा बंदो यह ता चारो तरफ से तूड़ी पैक हो जाती है अच्छा दोस्तों इसके बारे में जानने के लिए इसका जो प्राइज है कितना इसमें बांदने के लिए खर्चा आता है उसके बारे में आपको मैं step by step बताता जाता हूं ठीक है इधर से शुरू करते हैं देखिए दोस्तों इसमें 50 hp का इंजन लगा हुआ है और आगे पंप लगा हुआ है पंप जैक लगे हुए है जैक मतलब इस पंप की पावर से दकेल के बूसे कोई कठा करके उसकी गांट बांते हैं जे मशीन इस मशीन के लिए सर ना तो किसी कनेक्शन की जरूरत है ना आ पर जाके आप बैठ जाओ लेकर इसको और गांटे बांथे रोबस कोई ज्यादा जरूरी नहीं है कि इसके लिए अपने को जगा खरीजनी पड़ेगी जे वो मतलब यह चलता फिरता समान है इसको कहीं भी लिजा सकते हैं इसका सिस्टम सर्जे है कि जे एक गंटे का कोईटल माल बांद एती है 40 कोईटल माल बांद के आप लगालों की 10 गंटे में अगर 10 गंटे लगातार मशीन चलती है तो 400 कोईटल के गरीव हो गया तो दो गाड़ी माल मतलब निकल जाता है एक दिन में अगर डेली निकाले आजमी इसके लिए सर आपको हम जे मैनुफेक अगर आप मोटर भी लगा सकते हैं और अगर आपको इंजन और मोटर दोनों नहीं चाहिए तो आप सीधा ट्रेक्टर का क्रॉस डलता कर सकते हैं और यह चल जाएगी उसी साब से इसकी कीमत है सर अगर ट्रेक्टर वाली लेनी है तो साड़े 15 लाग तक चली आती है अगर इंजन जा मोटर आप मोटर इंजन और मोटर की तो एगी कीमत अगर यह लगवाने तो देट से पहूंए दो लाग रूपए और एक्स्टर इसमें एड़ हो जाती है इसको अगर आप जय समझ के चलें कि जैसे किसान हाड्वेस्टर मशीन ले आता है हार्ड वेस्टर मसीन लेकियाता है तो उसके उपर वो 25 से 25 लाख रुपे लगा देता है और उसको चलाता कितने दिन है वो ज़्यादा से ज़्यादा चलती है 15 जब 20 दिन और उस 25 दिन में जितनी उसने कमाई कर दी वस उसके बाद वो दान के सीजन तक खड़ी रहती है अगर इसको आप सर वैसे समझ के भी चलाएं कि सीजन सीजन ही चलाना है तो सीजन सीजन में जिए आपको ज़्यादा नहीं अगर हार्ड वैस्टर मसीन 3 से 4 लाक रुपे कमाई कर रही है तो जिए 5 से 6 लाक रुपे आपको कमाके दे सकती है और जरूरी नहीं है ज़्यादा दूर बागने कि आप अपने गाउं से जितना माल आप बांद सकते हैं उतना माल बांदो उठाने की कोई प्रोब्लम नहीं है अगर आप हमारे साथ मिलके काम करते हैं तो आप जितना माल इस मशीन से बांदोगे उतना माल हम उठा लेंगे उठाने की जिम्मेवारी हमारी है जो रेट चल रहा होगा उस रेट के हिसाब से आपका माल उठ जाएगा बाकी अगर आपको और कोई भी डिटेल में इसके बारे में जानकरी चाहिए अगर इसको चलते हुए देखना है वो भी मैं आपको वीडियो डाल दूँ हो बनाके कल जाम परसों तक इसको चला के अभी थोड़ा माल अच्छा नहीं आ रहा तो हम बांद नहीं रहे थोड़ा अच्छा माल आएगा तो चला के आपको नहीं माल पर इसकी चलती हुए वीडियो भी डाल देगे और अगर आपको इसके बारे में कोंकरी चाहिए तो आप मेरा नमबर about वीडियो के उपर लिखा हुए उस नंबर से